नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से संबंधित एक और नया ताज़ा अपडेट, latest News आप सभी pension धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। काफ़ी लंबे समय से pension धारक अपनी अप्रैल, मई, जून माह का pension का इंतज़ार कर रहे हैं। अप्रैल, मई, जून माह की pension कब आएगी? तो सरकार द्वारा pension धारकों का इंतज़ार समाप्त करने जा रही है, यानी कि तीन हज़ार रुपये से लगाकर नौ हज़ार रुपये तक की pension राशि सरकार लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र करेगी। यदि इसी बीच कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनकी तीन महीने से, छः महीने से, आठ महीने से या फिर नौ महीने से pension राशि रुक रही है, तो उन pension धारकों को भी रुकी हुई pension दे दी जाएगी। अप्रैल, मई, जून माह की pension कब आएगी, रुकी हुई pension कब मिलेगी, ये सभी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने जा रही है। इसी के साथ साथ आपको यह भी बताया जाएगा कि अप्रैल, मई, जून महीने की pension किन लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी और कौन से वे pension धारक हैं जिनको इस बार pension राशि नहीं मिलेगी और ना ही रुकी pension को ट्रांसफ़र किया जाएगा। आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा pension धारकों के लिए है। यदि आप भी एक pension धारक हैं, सरकार से आप भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या कुष्ठ अवस्था में से किसी भी एक pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और सरकार अप्रैल, मई, जून माह की pension कब ट्रांसफ़र करने जा रही है उसकी इंफॉर्मेशन आपको दे देते हैं। हम बात कर रहे हैं pension, जी हाँ, pension योजना वर्ष 2024 के अंतर्गत मिलने वाली pension राशि के बारे में। अब तक फिलहाल जो आपको जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि सरकार की तरफ से दी गई थी तीन तीन हज़ार रुपये की, तो वो pension का सेशन था 2023-24 का, यानी कि वर्ष 2023-24 के तहत आपको तीन तीन हज़ार रुपये जो pension राशि थी वह जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की दे दी गई थी।
जिन pension धारकों को जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि मिल चुकी है, बैंक खाते में उनके ट्रांसफ़र हो चुकी है, वे सभी pension धारक अब अपनी अप्रैल, मई और जून महीने की pension राशि का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। pension धारक सोच रहे हैं कि हमारी जो pension है अप्रैल, मई, जून महीने की कब ट्रांसफ़र होगी, किस तारीख में ये pension का पैसा हमें दे दिया जाएगा। तो इसकी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाएगी। इसी के साथ साथ आपको यह भी जानकारी मिलने जा रही है कि जो रुकी हुई pension है किन लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी, किन को रुकी हुई pension का लाभ मिलेगा और कौन से वे pension धारक हैं जिनके बैंक खाते में अप्रैल, मई, जून महीने की pension को ट्रांसफ़र ही नहीं किया जाएगा और रुकी हुई pension भी उनको नहीं मिल पाएगी। अब देखिए ध्यान से, जिन pension धारकों को जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि मिल चुकी है, उन pension धारकों को अप्रैल, मई और जून महीने की pension राशि भी दे दी जाएगी। लेकिन कुछ ऐसे pension धारक भी हैं जिनको जनवरी, फरवरी और मार्च महीने की pension राशि नहीं मिल पाई थी। उनके बैंक खाते में सरकार की तरफ से जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि का भुगतान ही नहीं हो पाया था। तो जिन pension धारकों को जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension राशि नहीं मिली, हो सकता है इस बार उन pension धारकों को अप्रैल, मई, जून महीने की pension राशि भी ना ना मिल पाए। तो इसके पीछे क्या कारण है, क्यों नहीं लाभार्थियों को pension राशि मिल पा रही है और क्यों नहीं जनवरी, फरवरी, मई, मार्च महीने की pension राशि उनको मिली? तो देखिए इसके पीछे दो तीन प्रकार से कारण हो सकते हैं जिस वजह से लाभार्थियों को pension का लाभ नहीं मिल पाता, चाहे वह आपकी रुकी हुई pension हो या भविष्य में मिलने वाली pension राशि हो। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आपको कारण बता देते हैं कि किस वजह से लाभार्थियों को pension का लाभ नहीं मिल पाएगा और किनको pension का लाभ दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, pension से संबंधित तीन महत्वपूर्ण कार्य होते हैं जो कि सभी pension धारकों को करना अनिवार्य है और जिसने पहले ही करा लिए हैं उनको कराने की आवश्यकता नहीं है। अब pension से संबंधित जो महत्वपूर्ण कार्य है उसमें सबसे पहले आपका आ जाता है pension का KYC. pension kyc बोलिए या आप आधार वेरिफिकेशन बोल सकते हैं, आधार वेरिफिकेशन या आधार ऑथेंटिकेशन आप इसको बोल सकते हैं, जो कि आपकी pension का होना है। आप सीधे सीधे ये भी समझ सकते हैं आपकी pension से आपका आधार कार्ड लिंक होना है। आप नज़दीकी सीएससी सेंटर पर जाकर अपने ओटीपी के माध्यम से भी करा सकते हैं। यानी कि जब आप अपनी pension का kyc कराएंगे या आधार वेरिफिकेशन कराएंगे तो जो आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है, उस आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। वह ओटीपी आपको दर्ज करना है और ओटीपी दर्ज करने के बाद ही आपकी pension का आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, या आप कह सकते हैं pension का kyc कंप्लीट हो जाएगा। अब ये आप कैसे पूरा करेंगे? इसको पूरा करने के लिए आपका आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए, पहला डॉक्यूमेंट। दूसरा है आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है, मोबाइल नंबर मोबाइल नंबर वह मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, तभी आप ये कार्य पूरा करा सकते हैं। देखिए, उत्तर प्रदेश की आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, यदि आप उत्तर प्रदेश के pension धारक हैं तो वहाँ से पूरा ये कार्य आप कर सकते हैं, या फिर कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी आप अपना ये कार्य pension का पूरा करा सकते हैं। सभी pension धारकों के लिए ये कार्य करना अनिवार्य है, चाहे वे दिव्यांग हो, विधवा महिला हो, तलाकशुदा महिला हो, वृद्धावस्था हो या कुष्ठ अवस्था pension धारक हो, सभी pension धारकों के लिए ये कार्य करना अनिवार्य सरकार की तरफ से कर दिया गया है। तो एक तो ये कार्य आपको करना है। बात करते हैं दूसरे कार्य के बारे में। अब देखिए, सरकार pension उन्हीं लाभार्थी के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है जिसका बैंक खाता, जिसका बैंक अकाउंट आधार कार्ड से लिंक है। आधार कार्ड से लिंक है, उन्हीं को ही सरकार की तरफ से pension का लाभ दिया जा रहा है। अब जिन किसी pension धारक के बैंक खाते से आधार कार्ड ही लिंक नहीं है तो उनकी pension को रोक लिया जाएगा, बैंक खाते में pension को ट्रांसफ़र ही नहीं किया जाएगा। तो ऐसे बहुत से pension धारक है, इन्हीं कारणों की वजह से लाभार्थियों की pension रुक रही है, बैंक खाते में pension ट्रांसफ़र ही नहीं की जा रही है। और देखिए, तीसरा कार्य है, कुछ ऐसे pension धारक भी हैं जिसकी pension पिछले आठ महीने से या नौ महीने से और यहाँ तक कि एक वर्ष से अधिक का समय हो चुका है, लेकिन बैंक खाते में pension ही ट्रांसफ़र नहीं हो पा रही है। तो ऐसी स्थिति में आप समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं pension एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियां है, मिस्टेक है। तो इन गलतियों को आपको ठीक कराना है। कहाँ पर आप ठीक करा सकते हैं? देखिए, यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में कुल पिछहत्तर ज़िले हैं। अब एक सभी ज़िले में, प्रत्येक ज़िले में ज़िला समाज कल्याण और विकास भवन बनाया गया है। तो जो आपका ज़िला है, जिस ज़िले के आप निवासी हैं, आप अपने ज़िले में जाइए। यदि आपकी pension नहीं आ रही है, अपने ज़िला समाज कल्याण में जाइए या विकास भवन में जाइए, अपना आधार कार्ड लेकर और अपनी बैंक की पासबुक लेकर।
तो ये कार्य आप वहाँ से ही कंप्लीट करा सकते हैं। अधिकारी को बताइए कि इस आ, इतने समय से हमारी pension नहीं आ रही है। तो देखिए, आपके ज़िले के जितने भी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा pension धारक हैं, पूरा डेटा उन्हीं के पास एकत्र है। तो वहाँ पर अपने डेस्कटॉप में देख के बताएंगे किस वजह से आखिरकार आपकी pension बैंक खाते में नहीं पहुंच रही है, कहां पर प्रॉब्लम क्रिएट क्रिएट हो रही है। हो सकता है आपके नाम में गलतियां हो, आपकी डेट ऑफ बर्थ में गलतियां हो, या आपके बैंक के इंफॉर्मेशन में डिटेल में गलतियां हो। तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो केवल जिला समाज कल्याण में जाकर ही आप ठीक करा सकते हैं, और कुछ गलतियां ऐसी होती है कि आप स्वयं अपने कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर ठीक करा सकते हैं, जैसे कि pension का kyc हो गया है, आपका जो बैंक का कार्य है जैसे कि बैंक kyc हो चुका है, तो ये कार्य आप कर सकते हैं। और कुछ कार्य ऐसे हैं जो जिला जिला समाज कल्याण या विकास भवन में जाके ही आप पूरा करा सकते हैं। तो जिन pension धारकों ने इस समय रहते हुए अपने ये तीनों कार्य कंप्लीट कर लिए हैं, उनको रुकी हुई pension भी दे दी जाएगी, चाहे नौ महीने से pension रुक रही हो या छः महीने से या आठ महीने से, उनको रुकी हुई pension भी दे दी जाएगी। अब बात करते हैं तीन हज़ार रुपये किन pension धारकों को मिलेंगे और नौ हज़ार रुपये pension के किन pension धारकों को सरकार की तरफ से अप्रैल मई जून महीने के साथ दे दिए जाएंगे। तो देखिए, सरकार एक हज़ार रुपये प्रति महीना के हिसाब से pension राशि देती है, लेकिन तीन जो तीन महीने के अंतराल पर है वह pension राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है। तो तीन महीने के हो जाते हैं तीन हज़ार रुपये तीन महीने के अंतराल पर। तो ये तो है आपके अप्रैल मई और जून महीने के तीन हज़ार रुपये। लेकिन अब जो नौ हज़ार रुपये pension के हैं वे किसको मिलेंगे? अब देखिए, सरकार एक हज़ार रुपये प्रति महीना दे रही है। अब नौ हज़ार नौ महीने के हो जाते हैं नौ हज़ार रुपये और आठ महीने के हो जाते हैं आठ हज़ार रुपये। जी हाँ, तो कहने का अर्थ यह है यदि किसी नौ महीने की pension है तो उनको नौ हज़ार रुपये मिलेंगे, और यदि किसी आठ महीने की pension राशि रुक रही है तो उनको आठ हज़ार रुपये मिलेंगे। यदि किसी छः महीने की pension राशि रुक रही है तो उनको छः हज़ार रुपये मिलेंगे। सरकार रुकी हुई pension राशि भी ट्रांसफ़र करती है, और यहाँ तक कि यदि किसी एक साल की pension रुक रही है बारह महीने की, तो सरकार उनको बारह हज़ार रुपये भी एक साथ pension के ट्रांसफ़र करती है। आप हमारी पिछली वीडियो जाकर देख सकते हैं, हमने प्रूफ के साथ जानकारी को दिया गया है कि सरकार रुकी हुई pension भी ट्रांसफ़र लाभार्थियों बैंक खाते में कर रही है। अब देखिए, बात करते हैं कि अप्रैल मई जून महीने की pension सरकार कब ट्रांसफ़र करेगी। ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि सरकार काफ़ी लंबे समय से आ, pension का इंतजार कर रहे हैं लाभार्थी की सरकार कब ट्रांसफ़र करेगी। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार यह बताया गया है कि सरकार जो pension राशि है वह पंद्रह मई से लगाकर और मई के आखिरी सप्ताह तक कभी भी pension को ट्रांसफ़र करना प्रारंभ कर सकती है। हालांकि अभी तक कोई भी तारीख निर्धारित नहीं की गई है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी नहीं किया गया है। बस इतना ही बताया गया है कि 15 मई से लगाकर और मई के आखिरी सप्ताह तक कभी भी pension राशि को बीच में कभी भी ट्रांसफ़र कर सकती है। हो सकता है 15 मई से pension मिलना शुरू हो जाए या 20 मई से या 22 मई से या 27 मई से, कभी भी सरकार pension को ट्रांसफ़र करना प्रारंभ लाभार्थी बैंक खाते में कर सकती है। आज की ये सभी जानकारी उत्तर प्रदेश pension धारकों के लिए थी, यानी कि उत्तर प्रदेश pension धारकों के लिए। यदि आप किसी अन्य राज्य के pension धारक है, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, किसी भी राज्य के मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।